दोस्तो स्टार प्लस का शो गुम है किसी के प्यार में दर्शकों को काफी पसंदा रहा है और इसे शो से आईशा सिंग ने दर्शकों के दिलों में अपने लिए बेहत खास जगा बना ली है शो में जिस तरह ये सई के किरदार को परदे पर पेश करती है वो दर्शकों को काफी पसंद आता है और यही वज़ा है कि आज आईशा सिंग टीव इंडस्ट्री की सबसे मशूर अभिनेत्रियों में शुमार की जाती है जिन में काई दर्शक तो शादी करने की तमना रखते हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं जहां आम जनता में लोग इनसे शादी करने की तमना रखते हैं वही हमारे टीव इंडस्री में कुछ अभिनेता ऐसे भी है जो कि आईशा सिंग को उनकी खासितों के वज़़े से काफे पसंद करते हैं और उनसे दोस्ती करने की तमना भी रखते हैं जी हां तो अखिरकार कौन से हैं वो अभिनेता जो कि आभिनेतरी आईशा सिंग से दोस्ती करने की इच्छा रखते हैं आईए जानते हैं हमारी आज किस वीडियो के जरिए नमबर वन शगुन पांडे अभिनेतरी आईशा सिंग से जो अभिनेता दोस्ती करना चाहते हैं उनमें सबसे पहला नाम शुमार है अभिनेता शगुन पांडे का जो कि वर्दमान में मेट सीरियल में नज़र आ रहे हैं आपको बता दे शगुन पांडे आईशा सिंग को काफी ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि जब उन्होंने पहली बार आईशा सिंग को देखा था तो वो पहली नज़र में ही उन पर अपना दिल हार बैठे थे और यही वज़य है कि आगे उनके साथ रिलेशन्चिप में आना चाहते हैं जिसके शुरुआती दोस्ती से करना चाहते हैं जिसके चलते इनका नाम नमबर वन पर आता है ये रिष्टा क्या कहलाता है में अभिमन्यु के करदार को निभाने वाले हर्षट चोपडा भी आईशा सिंग से दोस्ती करना चाहते हैं और बात करे इसकी वज़ा कि तो आपको बता दे हर्षट चोपडा की भी आईशा सिंग से कुछ मुलाकाते हो रखी है जहां इन्ही मुलाकातों में आईशा सिंग ने अपनी स्वीट नीचर और चुलबुले अंदा से हर्षच चोपड़ा को काफी ज़ादा दीवाना बना दिया था जिसके वज़े से कुछ ही मुलाकातों में उनके साथ टाइम स्पेंड करके उन्हें काफी ज़ादा अच्छा लगने लगा था और यही वज़ा है कि ये आईशा सिंग को अपनी दोस्त बनाना चाते हैं अभिनेत्री आईशा सिंग से जो अभिनेता दोस्ती करने की इच्छा रगते हैं उसमें आकरी नाम आता है अभिनेता रोहित सूचनती का और बात करें इसकी वज़ा की तो आपको बता दे दरसल रोहित को भी आईशा सिंग की आक्टिंग से लेकर स्टाइल तक सब कुछ बहुत ही जादा पसंद है वही इन्हें तो ये भी लगता है कि इन दोनों के थौट्स भी एक दूसरे से काफी जादा मिलते जोलते हैं जिसके चलते इनका मानना है कि ये दोनों एक दूसरे के काफी अच्छे दोस्त बन सकते हैं और इसी वज़ा से ही आईशा सिंग से दोस् खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें